मानव जीवन का अनुपम सोभाग्या मानव जीवन भगवान की दे हुई सर्वुत्तम विभुति है इससे बड़ा वर्दान और कुछ हो ही नहीं सकता स्रिष्टी की समस्त्य प्राणियों को जैसे शरीर मिले हैं जैसे सुविधा साधन प्राप्त हैं उनकी तुलना में मनुशिक की इस्थिति असंखे गुणी श्रेष्ट है दूसरी जीवों का सारा समय और श्रम केवल शरीर रक्षा में ही लग जाता है फिर वी वे ठीक तरह उस समस्या को हल नहीं कर पाते इसके विपरीत मनुशिक को ऐसा अध्भुत शरीर मिला है जिसकी प्रत्यक इंद्रिय आनंद और उल्लास से भरी पूरी है उसे ऐसा मन मिला है जो बगबग पर हरशुलास का लाभ ले सकता है उसे ऐसी बुद्धि मिली है जो साधारन पदार्थों से अपनी सुक्स विधा के साधन विनिर्मित कर सकती है मानो प्राणी को जैसा परिवार, समाज, साहित्य तथा सुक्स विधाओं से भरापूरा वातावरण मिला है वैसा और किसी जीव को प्राप्त नहीं है इतना बड़ा स्वभाग उसे अकारण ही नहीं मिला है भगवान की इच्छा है कि मनुष्य उसकी इस रिष्टी को अथिक सुन्दर, अथिक सुखी, अथिक सम्रिद्ध और समुन्नत बनाने में उसका हाथ बटाए अपनी बुद्धी, क्षमता और विशेष्था से अन्य पिछड़े हुए जीवों की सुविधा का सुरिजन करें और परस पर इस तरह का सद्वेवहार बरतें जिससे इस संसार में सर्वत्र, स्वर्गे वादावरन रिष्टी गोचर होने लगे अखंड जोती, मई 1967, ट्रिष्ट एक अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, कमेंट और सेर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रिसी चिंतन को सब्सक्राइब भी कर लें साथ ही बेल आईकन को दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें धन्यवाद